studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो एंड नमस्ते, मेरा नाम है डॉक्टर दीपानिता और आपका स्वागत है स्टडी आई क्यू के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे। आज से हम एक सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं places in news in international politics. ये रेलेवेंट है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन जो 2024 में होने वाला है, मई 2024 में। अच्छा, सबसे पहली बात, आप मुझसे जुड़ सकते हो टेलीग्राम में और इंस्टाग्राम में, और ये जो पीपीटी मैं अभी यूज़ करने वाली हूँ, मैं ये पीपीटी अपलोड कर दूंगी मेरे टेलीग्राम चैनल पे। तो इस वीडियो का या इस सीरीज का एजेंडा क्या है, तो सबसे पहले तो ये समझेंगे कि क्या कवर होगा इस सीरीज में और किस बेस पे ये आर्ग्यूमेंट्स या ये places in news आपसे डिस्कस की जाएगी। तो सबसे पहले है कि अगर हम देखते हैं लास्ट ईयर के प्रीलिम्स के पेपर में 17 क्वेश्चंस आए थे मैपिंग से, और इन 17 क्वेश्चंस में से देखा जाए तो 13 आए थे current affairs related. Current affairs related. इन Current Affairs में से कुछ क्वेश्चंस आए थे आर्ट एंड कल्चर के, ज्योग्राफी एंड एनवायरनमेंट के, और थर्ड जो कैटेगरी था, जो मेजॉरिटी था, वह वो बेसिकली था places in news जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में मेंशन की गई है। अब इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में अगर हम देखते हैं तो आ, हर दिन कुछ ना कुछ आता रहता है कि कहीं ना कहीं मीटिंग हो रही है, तो कहीं ना कहीं कुछ यू नो समिट हो रहा है, तो कोई कहीं पे विजिट कर रहा है। बट ऐसे कुछ न्यूज़ होते हैं जो बज़ में रहते हैं। इसका मतलब क्या है? बज़ में रहना मतलब ये जो places in news हैं वो एक से ज़्यादा या दो से तीन दिन तक न्यूज़ साइकिल में रहता है और कहीं ना कहीं इस पे काफ़ी डिबेट्स या एडिटोरियल्स आती रहती हैं। कभी ऐसा भी होता है कि ये न्यूज़ आया है दिसंबर पे, बट चर्चा हो रही है दो महीने बाद, क्योंकि उसका इम्पैक्ट दो महीने के बाद कोई मीटिंग या समिट में मेंशन किया जाता है। तो ये जो साइकिल है इसको आपको ध्यान से देखना होगा कि क्या न्यूज़ में कौन से प्लेसेस मेंशन किए गए हैं और क्या आजकल लास्ट एक साल में अगर देखा जाए तो क्या बज़ में रहा है। The second thing that I wanted to share was, इस सीरीज में मैं जून 2023 से लेके मार्च 2024 तक हर महीने का, तो हर एपिसोड एक एक महीना कवर करेगा, तो हर महीने का जो places in news है उसको मैं आपको मैप में अलॉन्ग विद it क्या कॉन्टेक्स्ट था उस न्यूज़ का उसको शेयर करने वाली हूँ। अब प्रॉब्लम क्या होता है कि लास्ट कुछ महीने जो होते हैं प्रीलिम्स से पहले, देखा जाए तो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, उस समय में रेगुलर न्यूज़पेपर पढ़ना मुश्किल हो जाता है। तो most students current affairs magazines या वीकली समरीज पढ़ते हैं और कहीं ना कहीं ये places in news मिस हो जाता है। तो इसीलिए जो पैटर्न रहेगा वो ये रहेगा कि मैं आज December 2023 के सारे जो इम्पोर्टेंट places in news हैं उसको कवर करूंगी। उसके बाद एक रिवर्स में जाएंगे जहां पे हम नवंबर अक्टूबर कवर करेंगे एंड लास्ट में जनवरी फरवरी मार्च कवर करेंगे एकदम आपके प्रीलिम्स से पहले। सो, क्या होगा कि आपका एक प्रॉपर रिवीजन होता रहेगा अगर आप ये सीरीज फॉलो करते रहोगे, राइट। अच्छा, तीसरा चीज मैं जो आपको रिक्वेस्ट करूंगी कि जैसे जैसे मैं ये places in news बताती रहूंगी तो आपको दो चीज करना है। एक, अगर आप एटलस के साथ बैठ सकते हो तो परफेक्ट है, वरना एक पेपर में आप इन जगहों का नाम लिखते रहो ताकि बाद में जब आपके पास थोड़ा भी टाइम रहे तो आप वापस एटलस में जाके ये जो प्लेसेस हैं उसको प्रॉपरली एक बार देख लो, ताकि समझ जा, आप पूरे एक वर्ल्ड एटलस में समझ जाओगे कि कहाँ पे है एग्जैक्टली लोकेटेड। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि प्रीलिम्स में बहुत बार क्वेश्चंस आते हैं कि नॉर्थ टू साउथ का सीक्वेंस बनाओ या साउथ टू नॉर्थ का सीक्वेंस बताओ। तो ये जो सीक्वेंसिंग है वो आपको एटलस में ही समझ में आने वाला है। You really need to have a good hold of the maps, ठीक है। तो इसके साथ स्टार्ट करते हैं places in news का सीरीज। तो सबसे पहला जो प्लेस आज हम बात करने वाले हैं वो है वेनेजुएला। अब वेनेजुएला की अगर हम बात करें तो एक समय था जहां से जब हम वेनेजुएला से बहुत सारा पेट्रोल लेते थे। अब क्यों लेते थे, इतना दूर है जब, क्योंकि वेनेजुएला काफी सस्ते में पेट्रोल देता था और अगर देखा जाए तो वेस्ट एशिया से लेना, you know it was expensive. Iran पे सैंक्शंस ऑफ एंड ऑन लगते रहते हैं और एक समय था जहां पे रशिया से भी हम इतना पेट्रोल नहीं ले रहे थे। बट 2019 में वेनेजुएला पे यूएस सैंक्शंस लगाता है। क्यों? क्योंकि वहां पे प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के समय पे यूएस का मानना था कि वहां पे इलेक्शंस फ्री एंड फेयर नहीं हुए थे। इलेक्शंस कब हुए थे? 2018 में। सैंक्शंस कब लगे थे? 2019 में। सो 2019 से लेके अब तक ये सैंक्शंस चल रही थी। अब फाइनली यूएस ने क्या किया है कि सैंक्शंस उठा दी है एंड इसके वजह से इंडिया ने अभी फिर से पेट्रोल खरीदना शुरू कर दिया है। फरवरी महीने में पहला ट्रांच ऑफ पेट्रोल आने वाला है वेनेजुएला से after the sanctions have been lifted. अब सैंक्शन से पहले अगर देखा जाए तो 10 million barrels of crude oil आता था हर महीने वेनेजुएला से। तो अब देखते हैं मैप में क्या है, कहाँ पे है वेनेजुएला। वेनेजुएला आता है आपका लैटिन अमेरिका रीजन में। लैटिन अमेरिका जो रीजन है वो जियोपॉलिटिकल टर्म है, जिसमें मेक्सिको, सेंट्रल अमेरिका और साउथ अमेरिका इंक्लूडेड है। बट जो अगर हम ज्योग्राफी के लिए बोले तो ये एरिया है साउथ अमेरिका। ज्योग्राफिकली इसको कहा जाता है साउथ अमेरिका और जियोपॉलिटिकली कहा जाता है लैटिन अमेरिका। वेनेजुएला यहाँ पे आता है, उनका जो पेट्रोल है वो यूज यहाँ पे पानी में आपको मिलेगा, बेसिकली ऑफशोर साइट्स में मिलता है, राइट। तो ड्रिलिंग यहाँ पे कैरेबियन सी के पास होता है इनका। अब वेनेजुएला अगर हम बात करते हैं तो जो पेट्रोल आता है यहाँ पे आपको पनामा दिख रहा होगा, यहाँ पे पनामा कनाल है। जैसे कि सुएज कनाल एक इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट है, वैसे ही पनामा कनाल भी एक इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट है जो लिंक करता है अटलांटिक टू पैसिफिक। किसको लिंक करता है? Atlantic Ocean to Pacific Ocean. तो वेनेजुएला का जो ऑयल इंडिया के पास आता है वो बेसिकली पनामा ऑयल से होते हुए, पैसिफिक ओशन होते हुए, साउथ चाइना सी होते हुए इंडिया के पास आता है। इसीलिए इंडिया का इतना बड़ा स्टेक है कि चाइना क्या कर रहा है साउथ चाइना सी में, और पनामा कैनाल इसीलिए हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली न्यूज़ में भी आया था कि पनामा कैनाल में पानी का जो लेवल है वो कम हो चुका है, इस वजह से काफ़ी ट्रैफिक जैम हो रहा है, शिप्स मूव नहीं कर पा रही हैं। और एक सेकेंड पनामा कैनाल की बात भी की जा रही है। चाइना ने तो यहाँ तक प्रपोज किया है कि लैटिन अमेरिका में एक नया कनाल बनाया जाए जो चाइना फंड करेगा, बट चाइना का funding will always lead to debt trap, ये भी हमें पता है। तो वेनेजुएला इसीलिए न्यूज़ में था क्योंकि India has again started buying petrol from Venezuela, and इसलिए जो सैंक्शंस थी किस लिए हटी हैं और आ, इतना दिन का सैंक्शंस क्यों लगा था, ये सारा एडिटोरियल्स में डिस्कस भी किया गया था। इसके अलावा और एक चीज के लिए वेनेजुएला न्यूज में था, वेनेजुएला और गुआना के बीच में कॉन्फ्लिक्ट के लिए। क्या हुआ है कि गुआना एरिया में एक रिवर है एसिकीबो बोल के, ये रिवर यहाँ से जाता है, ये जो आपको रेड लाइन और ये दिख रहा है, ये एसिकीबो रिवर यहाँ से जाता है। एसिकीबो रिवर के इस तरफ, इस तरफ वेनेजुएला के साइड में जो टेरिटरी है वो वेनेजुएला क्लेम करता है। तो एक बार बैक करते हैं, यहाँ पे देखते हैं तो वेनेजुएला है, वेनेजुएला के यहाँ पे गुआना आता है, बट ये रिवर के इस तरफ वाला एरिया वेनेजुएला लेता है, बट गुआना कहता है ये गुआना का है। एक्चुअली में देखा जाए तो आज के दिन पोजेशन गुआना के पास ही है, तो गुआना का कंट्री ही रूल कर रहा है वहां पे, बट वेनेजुएला कहता है कि ये क्लेम बहुत पुराना है एंड ये आईसीजे में भी बात गई है। फाइनली सितंबर 2023 में इस एसेकीबो रिवर के यहाँ पे, इस जगह पे गुआना ने दिया एक ड्रिलिंग लाइसेंस ताकि यहाँ पे भी ऑयल का एक्सप्लोरेशन हो सके। और इमीडिएटली वेनेजुएला ने कहा कि ये सही नहीं है। उन्होंने एक रेफरेंडम किया इस जगह पे और रेफरेंडम में लोग नहीं आए, बट तभी भी वेनेजुएला ने कहा कि नहीं, देखो लोगों का मत है कि वो वेनेजुएला को ज्वाइन करे, गुआना को ये मानना पड़ेगा। गुआना इमीडिएटली आईसीजे के पास जाता है एंड आईसीजे कहता है कि भाई अप्रैल में 2024 में ये बात ट्रायल में आने वाली है, तब तक वेनेजुएला और गुआना को शांत रहना चाहिए। बट वेनेजुएला कहता है कि हम आईसीजे की बात नहीं मानेंगे क्योंकि लोगों का सपोर्ट है वेनेजुएला के साथ। इंटरेस्टिंग बात है कि यहाँ पे अगर देखा जाए लैटिन अमेरिका में एक ट्रेड ब्लॉक है मर्कोसर बोल के। मर्कोसर अगर बेसिकली क्या है, मर्कोसर एक ट्रेड ब्लॉक है जिसमें मेंबर्स हैं Argentina, Brazil, Uruguay and Paraguay. और वेनेजुएला को 2016 में मर्कोसर से निकाल दिया जाता है, सस्पेंड कर दिया जाता है। तो मर्कोसर का कहना है कि यहाँ पे कुछ नहीं होना चाहिए, ना वेनेजुएला अग्रेशन दिखाना चाहिए, ना गुआना को एक प्रीएम्प्टिव एक्शन लेना चाहिए, दोनों को डायलॉग के थ्रू सॉल्व करना चाहिए इस चीज को। तो मर्कोसर का भी पॉइंट बहुत क्लियर है कि Venezuela should not show aggression, but because Venezuela को सस्पेंड कर दिया गया था इसीलिए वेनेजुएला भी मर्कोसर की बात नहीं सुन रही है। तो क्या यहाँ पे हमारा समरी है? सबसे पहले लैटिन अमेरिका में क्या क्या चल रहा है, एक वेनेजुएला से सैंक्शंस हट गई है, दूसरा क्या हुआ है, वेनेजुएला और गुआना के बीच में कॉन्फ्लिक्ट के चांसेस बढ़ रहे हैं एंड अप्रैल 2024 में ट्रायल शुरू हो रही है फिर से। एंड तीसरी चीज है मर्कोसर। मर्कोसर एक ट्रेड ब्लॉक है जिसके मेंबर्स हैं Argentina, Brazil, Paraguay and Uruguay, जिसके साथ इंडिया का काफी अच्छा रिलेशन है। नेक्स्ट कंट्री में आते हैं, वो है निकारागुआ। अब निकारागुआ कई दिन तक न्यूज में था। क्या था न्यूज कि एक निकारागुआ बाउंड एयरक्राफ्ट जिसमें और 300 पैसेंजर्स थे, उसमें भी 260 इंडियंस थे, वो फ्रांस में रोक दी गई थी, ग्राउंड कर दी गई थी, क्योंकि डर था कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग होने वाला है या हो रहा था उस प्लेन से। अब आ, जब जांच पड़ताल शुरू हुई तो पता चला कि वो ह्यूमन ट्रैफिकिंग नहीं था, बट इंस्टेड इलीगल इमिग्रेशन था थ्रू द डोंकी रूट। या इस पे एक मूवी भी आई है डंकी, शाहरुख खान की। आ, ये डोंकी रूट होता क्या है? बेसिकली ये एक मेथड होता है, इलीगल मेथड है, जिसके थ्रू में इलीगल इमिग्रेंट्स कई सारे कंट्रीज पहले विजिट करते हैं और उसके बाद यूएस एंटर करते हैं बाय कार, बोट और इवन बाय बाय फुट। अब निकारागुआ एक ऐसा कंट्री है जहाँ से ये डोंकी रूट शुरू होता है। तो कई ऐसे प्लेन्स हैं जो, जो इलीगल इमिग्रेंट्स को यहाँ पे ले आते हैं। उसके बाद एजेंट्स पे डिपेंड करता है कि निकारागुआ से यूएस कैसे ले जाए। तो निकारागुआ इसीलिए काफी दिन न्यूज में था। अब निकारागुआ कहाँ पे है? अभी हमने क्या डिस्कस किया था? वेनेजुएला किया था, right? We had talked about Venezuela और हमने पनामा कैनाल देखा था उस मैप में। पनामा कैनाल से थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो पनामा कैनाल के बाद आता है कोस्टारिका और कोस्टारिका के बाद आता है निकारागुआ। निकारागुआ अगेन कैरेबियन सी का सी के पास है। निकारागुआ का कैपिटल है मानागुआ, तो मानागुआ तक ये जा रहा था प्लेन। अच्छा, यहाँ से कैसे जाया जाता है, एंटर किया जाता है, बहुत सारे रूट्स हैं, बट सबसे कॉमन रूट है एक निकारागुआ से आप एल साल्वाडोर या मेक्सिको से एंटर करते हुए यूएस जा सकते हो, वरना निकारागुआ से भी गल्फ ऑफ मेक्सिको के थ्रू आप जा सकते हो यूएस। कई सारे डोंकी रूट्स हैं, बट निकारागुआ आज के दिन काफी अट्रैक्टिव प्लेस हो गया जहां से ये डंकी रूट्स शुरू हो रही हैं। तो अगेन मैं बोल रही हूँ कि ये न्यूज़ में काफी दिन तक था क्योंकि पहले ये था कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग है ये, बट ह्यूमन ट्रैफिकिंग नहीं था, ये इलीगल इमिग्रेंट्स का एक ग्रुप था जो जा रहा था टू एंटर इनटू यूएस। उसमें से भी 260 इंडियंस थे। ठीक है, अब अगले कंट्री पे आने से पहले just want to talk to you about the P two I batch जो लॉन्च हो रहा है twenty fourth February, Hindi, English और इंग्लिश में अवेलेबल है। एंड आपको ऑलरेडी पता ही है कि अगर आप कोड यूज करते हो DWLIVE तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। दैट इज जो प्राइस सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ का है वो आपको twenty four thousand nine hundred ninety nine rupees में मिलने वाला है। और पी टू आई बैच क्या है? Prelims to interview, right? Prelims से लेके इंटरव्यू तक आपको कंप्लीट सपोर्ट मिलेगा by best of the best faculties, daily answer writing, mentorship, crux, hand written notes, you name it, सारे फीचर्स इंक्लूडेड है पी टू आई में। उसके बाद प्रीलिम्स एक बार हर्डल क्लियर हो जाए तो उसके बाद एम आर पी आ जाता है, मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम, जिसके अंडर में आपको दिल्ली बुला के प्रॉपरली आपको गाइड किया जाता है आंसर राइटिंग में, किस तरीके से डिफिकल्ट क्वेश्चन सॉल्व किया जाए, सब कुछ आपको गाइड किया जाएगा ताकि मेंस में भी आपका you you gain success, right. और उसके बाद क्या होता है कि इंटरव्यू, और इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम के अंडर में डैफ एनालिसिस से लेके मेंटरशिप से लेके मॉक इंटरव्यूज तक आपको कंप्लीट सपोर्ट मिलेगा under the P two I batch. तो इसीलिए जल्दी जाइए StudyIQ के वेबसाइट पे और यूज करिए क्या, DWLIVE code, DWLIVE। चलिए आते हैं नेक्स्ट। अब क्रा कैनाल, क्रा कैनाल तो आप सभी को पता ही होगा क्या है, बट ये न्यूज में क्यों था?
तो यहाँ पे एक आता है isthmus of Kra. Isthmus of Kra basic, isthmus जो वर्ड होता है बेसिकली टू सी के बीच में एक नैरो पीस ऑफ लैंड को इस्थमस कहा जाता है, और यहाँ पे ये जो एरिया है इसको क्रा इस्थमस कहा जाता है। तो थाईलैंड का काफी दिन से प्लान है कि यहाँ पे एक कनाल बनाया जाएगा, क्रा कनाल बोल के। क्या होगा इससे कि जो भी trade Sri Lanka that is Colombo port या हम्बनटोटा पोर्ट से आएगा, rather than going through the strait of Malacca, ये क्रा कैनाल से होते हुए डायरेक्टली साउथ चाइना सी आ सकता है। बट ये जो प्लान था पहले इनिशियली चाइना काफी इंटरेस्टेड था क्योंकि मलक्का डायलेमा को ये स्किप कर रहा था। What is Malacca dilemma? Malacca dilemma is basically China का ये डर है कि इस जगह को अगर चोक कर दिया जाए, मलक्का को अगर चोक कर दिया जाए तो चाइना का ट्रेड कट सकता है, दैट इज, uh, रुकावट आ सकती है। इसी वजह से चाइना का भी इंटरेस्ट था कि यहाँ से वो एक क्रा कनाल बना दे जिससे कि डायरेक्टली यहाँ से साउथ चाइना सी ट्रेड जा सके। बट ये जो प्रोजेक्ट था इस पे काफी, आ, दिन से काम चल रहा था, बट कोई भी टेंडर पास नहीं हो रहा था क्योंकि it was a very expensive project. And इसी वजह से चाइना ने म्यांमार के साथ सीमेक पे काम करना शुरू कर दिया, that is China Myanmar economic corridor, ताकि एटलीस्ट यहाँ से यहाँ पे जो सितवे पोर्ट है उसके बगल में ही क्योपक्यो पोर्ट है, वहाँ से एटलीस्ट चाइना का एक ऑल्टरनेटिव रूट बना रहे। बट फाइनली, फाइनली दिसंबर महीने में जो, अ, थाईलैंड के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि भाई कनाल नहीं बनाते हैं, एक लैंड ब्रिज बना देते हैं। इसका मतलब क्या है कि ऑलरेडी लैंड है, दोनों तरफ दो पोर्ट्स बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ से जो शिप्स आएँगी ये इस तरफ के शिप में, अ, अ, पोर्ट में डॉक करेंगी, उसके बाद बाय जो लैंड ब्रिज है उसके थ्रू ये क्रॉस करके फिर से इस तरफ के पोर्ट से ये निकल जाएँगे टूवर्ड्स साउथ चाइना सी। तो कनाल नहीं बना के एक लैंड ब्रिज की, अ, कंस्ट्रक्शन करते हैं, जो ऑलरेडी लैंड है उसी में ब्रिज बनाना है और दो पोर्ट्स बनाने हैं, तो इतना खर्चा नहीं रहेगा, which is, which was the cost before to make a Kra canal. And यही चीज, अ, थाईलैंड के प्राइम मिनिस्टर ने चाइना को प्रपोज किया और कई सारे चाइनीज कंपनीज ने इंटरेस्ट भी दिखाया है। बट प्रॉब्लम ये है कि it is still going to be a very expensive, uh, project and at this point of time China के पास इतना फॉरेन रिजर्व्स नहीं है to create this, this project, क्योंकि कई सारे प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी चल रहे हैं। एंड थाईलैंड में ये क्रा, uh, लैंड ब्रिज बनाने से ऑब्वियसली मलक्का डायलेमा तो सॉल्व हो जाएगा, बट तभी भी it's a project that China has to think about the pros and cons. Interesting बात है, ऑलरेडी इंडिया ने निकोबार आइलैंड्स में एक डीप सी पोर्ट बनाना शुरू कर दिया है। सो क्रा कनाल या क्रा लैंड ब्रिज बनने से इंडिया को ही फायदा होने वाला है, क्योंकि after Colombo most international, uh, ships या कंटेनर शिप्स पहले निकोबार आइलैंड्स में ही रुकने वाले हैं।
तो चाहे वो मलक्का स्ट्रेट से आए या चाहे वो क्रा कनाल से या क्रा लैंड ब्रिज से आए, अंडमान एंड निकोबार एकदम स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है, जिसका फायदा इंडिया जरूर उठाने वाला है, right. So this is has been in news and, uh, अब आगे आगे देखा जाएगा कि चाइना एग्जैक्टली करता क्या है with the land bridge proposal. उसके बाद आते हैं वित्सुन रीफ में। ये है साउथ चाइना सी। तो सबसे पहले तो एक बार देख लेते हैं साउथ चाइना सी ये एरिया है, राइट। तो मलक्का स्ट्रेट से आने के बाद आप जब नॉर्दर्न साइड में जाने वाले हो towards China, you hit towards South China Sea. तो साउथ चाइना सी में दिसंबर महीने में फिर से फिलीपींस और चाइना के बीच में आ, एक क्लैश हुआ था, जहां पे फिलीपींस के जो कोस्ट गार्ड है उन्होंने कहा है कि about 135 Chinese ships are located around this Whitsun reef. ये जो विटसुन रीफ है ये एक वी शेप्ड रीफ है, जहां पे पहले भी यूएस और चाइनीज शिप्स में प्रॉब्लम्स हो चुकी हैं, क्लैशेस हो चुकी हैं। बट इस बार फिलीपींस का ये कहना है कि जो चाइनीज शिप्स हैं वो विटसुन रीफ में about 135 of these ships are there and it is a sign that China यहाँ पे भी कोई कंस्ट्रक्शन करने की कोशिश कर रहा है। तो फिलीपींस ने इसीलिए इसको एक रेड फ्लैग की तरह रेज किया है और कहा है कि स्प्रैटले आइलैंड्स के बाद Whitsun reef will be the next artificial island या आर्टिफिशियल एरिया जो चाइना रिबिल्ड करने वाला है। अब विटसुन रीफ है क्या? It is the largest reef in the Union Banks in the Spratly island area. और चाइना और फिलीपींस दोनों ने क्लेम किया, किया, किया हुआ है एज वेल एज वियतनाम। तो तीन क्लेमेंट्स हैं यहाँ पे, चाइना, फिलीपींस और वियतनाम। करंटली किसके अंडर आता है? किसी के अंडर नहीं है, ये कंप्लीटली अनऑक्यूपाइड है। But economic exclusive economic zone of Philippines के अंडर ये विटसुन रीफ आता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आते हैं आर्कटिक सर्कल में। अब आर्कटिक सर्कल की बात करें तो हमारा इंडिया का जो रिसर्च स्टेशन है वो इधर लॉन्गईयरबीन में है। ठीक है, हिमाद्री जो रिसर्च स्टेशन है वो लॉन्गईयरबीन में है। इससे पहले कई बार इंडिया ने समर एक्सपीडिशंस की है, बट पहली बार 2023 दिसंबर में विंटर एक्सपीडिशन के लिए India has sent a research group. And इससे क्या होने वाला है कि India is going to observe polar nights. Polar nights क्या होता है? जहां पे 24 घंटे तक, आ, महीनों महीने तक सनलाइट नहीं रहता है and it is sub zero temperature. तो ये जो साइंटिफिक एक्सपीडिशन है, विंटर साइंटिफिक एक्सपीडिशन है, ये पहली बार इंडिया ने किया है and it is going to be based from Himadri जो लोकेटेड है लॉन्गईयरबीन में। ठीक है, लॉन्गईयरबीन आप मैप में आर्कटिक सर्कल देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि from EU you have to just go to Longyearbyen, यहाँ पे आता है, right. So this is where India is, India's research station is also, इसका नाम है हिमाद्री। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात है, लॉन्गईयरबीन में किस कंट्री का कंट्रोल है। कलर से ही आप समझ जाओगे कि नॉर्वे का कंट्रोल यहाँ पे है। It is seen as part of Norway itself and यहाँ पे नॉर्वेजियन क्रोनर्स जो उनका करेंसी uh, है वही यूज होता है। और नॉर्वे के साथ हमारा अच्छा रिलेशन है, इंडिया का काफ़ी अच्छा रिलेशन है। And for the past two years हमारा स्कैंडिनेवियन uh, कंट्रीज के साथ समिट्स uh, भी हुई हैं, जिसके अंडर में हम नॉर्वे के साथ भी ये रिसर्च स्टेशन को लेके बात किया, uh, किया है हमने। सो इन अदर मतलब आर्कटिक का हमारा जो बिल है उस पर काफ़ी एम्फेसिस देते हुए we have carried out this winter scientific expedition. चलिए नेक्स्ट क्या हो रहा है। नेक्स्ट हुआ था दिसंबर महीने में एक वॉल्केनिक इरप्शन। अब ये कंफ्यूजिंग है क्योंकि दो एरियाज हैं। अगर आप देखते हो तो ये सुमात्रा आइलैंड है इंडोनेशिया का, ठीक है। सुमात्रा आइलैंड कैसे याद रखना है, स्ट्रेट ऑफ मलक्का के यहाँ पे आता है सुमात्रा, नीचे आता है जावा। अब हुआ है जो वोल्केनिक इरप्शन वो हुआ है माउंट मेरापी में, दैट इज सुमात्रा आइलैंड, यहाँ पे हुआ है, इस जगह पे हुआ है। बट पहले न्यूज में आया था कि माउंट मेरापी जो जावा में है वहां पे हुआ है ये वोल्केनिक इरप्शन, बट जावा वाला माउंट मेरापी में नहीं हुआ है। हुआ कहाँ पे है? माउंट मारापी जो आइलैंड ऑफ सुमात्रा में है, यहाँ पे हुआ है, इस एरिया में हुआ है, which is near to the Malacca Strait. अब ये जो एरिया है that is Indonesia comes under the what? Pacific Ring of Fire. Pacific Ring of Fire, ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है क्या? Pacific Ring of Fire basically एक ऐसा टेरिटरी है जहां पे सबसे ज्यादा अर्थक्वेक्स और सुनामीज होते हैं because of tectonic plate shifting. तो अगर देखा जाए, you have must have studied this in geography, but Pacific Ring of Fire को अगर देखा जाए तो starting from the Pacific coast of South America, North America, moving on Japan के साथ इंडोनेशिया होते हुए it comes down to the Pacific islands. तो ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर है। इंडोनेशिया में दिसंबर महीने में there was a volcanic eruption and there was lot of confusion कि कहाँ पे हुआ है, मेरापी या मारापी। एंड फाइनली ये पता चला था कि माउंट मरापी सुमात्रा में हुआ था। अब न्यूज में ये क्यों था? क्यों इसीलिए था क्योंकि एज आई सेड कि ये जो माउंट मरापी है वो स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास है। एंड फिर से ये डिबेट शुरू हो गया कि स्ट्रेट ऑफ मलक्का में अगर कोई दिक्कत होता है, नेचुरल हो या जियोपॉलिटिकल हो या चाइना के वजह से कोई ब्लॉकेड हो, तब वर्ल्ड ट्रेड पे इम्पैक्ट होना है, ऑब्वियस बात है। इसीलिए जो स्ट्रेट ऑफ सुंदा और स्ट्रेट ऑफ लोम्बोक है यहाँ पे this has to be you know made more functional, ताकि मलक्का का एक ऑल्टरनेटिव बना रहे।
राइट। तो ये जो वोल्केनिक इरप्शन था इसके वजह से अगेन ये डिबेट शुरू हुआ था कि there has to be an alternative to the Strait of Malacca. Okay, moving on, उसके बाद आते हैं ओमान। December में the Sultan of Oman had made his first state visit to India. अब उस विजिट के दौरान एक, uh, विजन डॉक्यूमेंट साइन किया गया था which was a partnership for the joint future, right? And, uh, they had actually talked about कि काफ़ी अच्छा रिलेशन है इंडिया ओमान के बीच में और, uh, इंडिया सपोर्ट करेगा Oman vision 2040, which is basically ये जो विजन, uh, होता है, uh, गल्फ कंट्रीज का, this is to shift towards a non energy based economy, right? तो ओमान का है ओमान विजन 2040 और India under Amritkaal has been talking about working with Oman. अब ओमान हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि ओमान, आपने ये स्ट्रिंग ऑफ डायमंड सुना है या डायमंड नेकलेस सुना होगा, दैट इज इंडिया के कई सारे, uh, स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के वजह से we have access to certain ports, right, in the Indian Ocean. उसमें से ओमान के पास से हमें ये डुकुम पोर्ट हमारे पास ओमान ने दिया है। एंड हमारी जो नेवी है या हमारे जो कंटेनर्स शिप्स हैं, they can all dock and Duqm port and we can use the Duqm port which is actually part of the Omani territory. ठीक है, तो इसीलिए ओमान के साथ एक, अ, स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप है हमारा। उसके अलावा आज के दिन में देखा जाए तो जीसीसी काफी इंपॉर्टेंट हो रहा है। क्या है GCC? Gulf Cooperation Council. Gulf Cooperation Council में छह कंट्रीज हैं, तो लेट्स काउंट देम। एक तो हो गया ऑब्वियस बात है Oman, 1, 2 is UAE, 3 is Qatar, 4 is Bahrain, 5 is Kuwait and 6 is Saudi Arabia. तो छह कंट्रीज हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल में। एंड ये जो छह कंट्रीज हैं ये आज के दिन हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट पार्टनर्स बन चुके हैं, not only for petrol that is crude oil, but also because यहाँ पे हमारा डायस्पोरा है एंड स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के लिए भी हम यहाँ पे काफ़ी, अ, डील्स या पार्टनरशिप जॉइंट डॉक्यूमेंट साइन कर रहे हैं। तो इसी वजह से ओमान की अगर हम बात करें तो we have the Duqm port, uh, which is essential for us. And हाल ही में you would all know that Prime Minister of India, that is Modi ji, visited UAE and वहाँ पे जाके there was an inauguration of a temple and lot of other important documents were also signed, right? तो ये GCC है। GCC is largely an Arab, all, all of them are Arab countries, all of them are monarchical countries. That means यहाँ पे सभी जो countries हैं they are ruled by kings. Question आता है कि येमेन क्यों नहीं पार्ट है? तो Yemen is not part of the GCC because of two reasons. Yemeni को अरब नहीं माना जाता है, दूसरा Yemen is not a monarchy, इसी वजह से GCC से दूर है। एज वेल एज येमेन के पास एक्चुअली क्रूड ऑयल नहीं है and GCC is largely a block of countries इस रीजन में जिनके पास क्रूड ऑयल है।
ठीक है। सो जीसीसी के साथ हमारा काफी स्ट्रॉन्ग रिलेशन है। अब जीसीसी के अगर देखा जाए इस तरफ आता है Iran, right, on the eastern side Iran आता है और ईरान और जीसीसी के बीच में आता है पर्शियन गल्फ। यहाँ पे जो चोक पॉइंट है वो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज। क्या है? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज। तो पर्शियन गल्फ का जो चोक पॉइंट है वो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज और इस तरफ आता है बाबल मंदब, रेड सी का जो चोक पॉइंट है वो है बाबल मंदब। दोनों ही चोक पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, बट आज के दिन जो नवंबर दिसंबर जनवरी में न्यूज में है वो है आपका बाबल मंदब का चोक पॉइंट जो न्यूज में आ रहा है, क्योंकि यमन में जो हूतीज हैं जो कंट्रोल में हैं वो आज के दिन में जो भी शिप्स इस चोक पॉइंट से क्रॉस कर रहे हैं उसको टारगेट कर रहे हैं, जिसके वजह से यूएस, यूके, इंडिया सभी एक they have started you know protecting the commercial ships ताकि ट्रेड ब्लॉक ना हो इस बाबल मंदब चोक पॉइंट के पास। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं ऑफ कोर्स दुबई में या यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। अब यूएई जो है वो बेसिकली सात एमिरेट्स का बना हुआ है, ठीक है, सेवन एमिरेट्स, जिसमें से Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah and Fujairah. ठीक है, अब दिसंबर महीने में दुबई में कॉप 28 हुआ था। कॉप क्या होता है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, राइट। अब कॉप 28 में कई सारी चीजें हुई थी। It was not seen as one of the more successful COPs क्योंकि एज यूजुअल कोई स्ट्रॉन्ग डिसीजंस नहीं ली गई थी इन कॉप 28। तभी भी तीन जो इंपॉर्टेंट चीजें थी जो डिस्कस की गई थी और एक्सेप्ट भी की गई हैं, वो एक है कि लॉस एंड डैमेज फंड को ऑपरेशनलाइज करने का डिसीजन फाइनली हो चुका है, अग्रीमेंट आ चुका है। दूसरा है कि ये जो ट्रांजिशन होना है towards renewable energy from fossil fuel, the, the actions have to be taken so that net zero can be reached by 2050. Target दिया गया है 2050 का। And finally global stock take पे बात हुई है जो बेसिकली है पीरियोडिक रिव्यू मैकेनिज्म, जो 2015 में पेरिस अग्रीमेंट के अंडर था बट नहीं हो रहा था। फाइनली कॉप 28 में कहा गया कि ये पीरियोडिक रिव्यू मैकेनिज्म से ये देखा जाएगा कि क्या countries they are taking the steps to reach net zero by 2050। तो कॉप 28 में ये बेसिक कुछ यू नो डिसीजंस अग्रीमेंट्स की गई थी, बट देखा जाए तो it had lot of hits and misses. It is not seen as one of the strong COPs that have taken place in recent times. नीचे कमेंट्स में लिखिएगा कि कॉप 27 कहाँ पे हुआ था, क्या इसी वेस्ट एशियन रीजन में ही था? एंड इंटरेस्टिंग बात है कि uh, क्यों इतना ऑयल रिच कंट्रीज में ये कॉप्स हो रही हैं आजकल।
चलिए क्लू तो दे दिया, राइट। चलिए आते हैं नेक्स्ट कंट्री में, माल्टा में। अब माल्टा एक छोटा सा आइलैंड कंट्री है जो मेडिटेरेनियन सी में लाई करता है। न्यूज में क्यों था? न्यूज में इसलिए था क्योंकि एक माल्टा से एक शिप, आ, जो एमवी रुएन था वो हाईजैक किया गया था बाय द सोमालियन पायरेट्स, जिसको इंडियन नेवी ने प्रोटेक्ट किया। बेसिकली सोमालियन पायरेट्स से फाइटिंग हुई थी और एमवी रुएन को उन्होंने सेव किया था। सबसे पहले देखते हैं माल्टा है कहाँ पे। माल्टा है आपका Mediterranean, this is North Africa and this is Italy Greece, तो यहाँ पे आ जाता है मेडिटेरेनियन के पास। बैक करते हैं मेडिटेरेनियन से अगर हम देखते हैं तो दिस इज मेडिटेरेनियन, यहाँ से आता है सुएज कनाल, सुएज कनाल से होते हुए रेड सी, रेड सी से होते हुए बाबल मंदब, ठीक है। बाबल मंदब के बाद आपका आ जाता है Somalia. So this is Bab el Mandeb, Yemen देख याद होगा आपको, दिस इज बाबल मंदब, बाबल मंदब से आ जाता है सोमालिया। सो बेसिकली ये यहाँ सोमालिया जो कंट्री है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में, they are famous for piracy and MV Ruen was a Malta को जाने वाला एक शिप था एंड सोमालियन पायरेट्स ने उसको हाईजैक कर दिया था, तो इंडियन नेवी ने उसको प्रोटेक्ट किया था। अब न्यूज में क्यों था? न्यूज में इसलिए था क्योंकि यहाँ पे हूतीज भी अटैक कर रही हैं और सोमालियन पायरेट्स भी हाईजैक कर रही हैं शिप्स। दैट मीन्स आज के दिन रेड सी का जो एरिया है वो काफी अनसेफ हो चुका है। तो एक बार देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है यहाँ पे, लोकेशन एक बार फिर से देखते हैं। तो ये रहा Mediterranean Sea, right. Mediterranean Sea से यहाँ पे आता है सुएज कनाल। ये जो एरिया है ये है गल्फ ऑफ अकाबा, इजराइल के एकदम सदर्न मोस्ट पॉइंट से लेके आता है गल्फ ऑफ अकाबा, ये है सुएज कनाल। इस एरिया को कहा जाता है साइनाई पेनिनसुला। अब सुएज कनाल से आते हुए आएगा ये Red Sea, Red Sea hit करता है आपका यहाँ पे बाबल मंदब। बाबल मंदब के इस तरफ आता है येमेन और इस तरफ आता है एक छोटा सा कंट्री जिबूती। अब जिबूती के पास खुद के पास रिसोर्सेज नहीं है, वो अपना टेरिटरी दे चुका है और देता है लीज में to other countries to have their own, uh, uh, military bases. तो यहाँ पे फ्रांस का मिलिट्री बेस है, चाइना का है, यूएस का है, कई सारे कंट्रीज का मिलिट्री बेस है जिबूती में। अब येमेन में जो हूतीज है वो इजराइल हमास वॉर के वजह से दे आर अटैकिंग शिप्स। उनका कहना है कि they support Hamas, they support a Palestinian state and internationally specially US should step in and stop the war. इसी वजह से हूतीज अटैक कर रहे हैं शिप को एंड यहाँ पे अभी कोई भी कमर्शियल शिप जा रहा है तो काफी अनसेफ है।
साथ ही साथ सोमालियन पायरेट्स का भी केस चल रहा है, तो इसी वजह से this is becoming more and more dangerous trade route to take in. अगर ये रूट नहीं होगा तो पूरा अफ्रीका को कवर करते हुए नीचे से आना पड़ेगा, which is not only going to take time but also it's going to be more expensive, right? अब because of the tension, because of the tension here, India ने तीन शिप्स डिप्लॉय की हैं, that is INS Mormugao, INS Kochi and INS Kolkata. तीनों ही अरेबियन सी में हैं, just to stop any kind of attack on commercial और प्राइवेट शिप्स। एंड यूएस ने क्या किया है कि एक ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन स्टार्ट किया है, आ, किनके साथ? UK, Bahrain, Canada, France, Italy, Netherlands, Norway, Seychelles and Spain. Interesting बात है, सऊदी अरेबिया नहीं है इसमें। सो, यहाँ पे if you look at it, कोई भी मेंबर कंट्री नहीं है जो एक्चुअली इस रीजन में प्रेजेंट है। They are only there using aerial support as well as some ships in the water. Red Sea important क्यों है? क्योंकि 12% ग्लोबल ट्रेड पास करता है and 30% of global container trade pass करता है। ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन आज के दिन it's a combination of aerial as well as naval strategy and India is supporting through the naval strategy, in the naval strategy. ठीक है, आगे आते हैं। अब न्यूज में दी गोल्डन ट्रायंगल और गोल्डन क्रेसेंट भी न्यूज में था। क्यों था? क्योंकि जो गोल्डन ट्रायंगल है क्या है वो एक बार मैप में देख लेते हैं। बेसिकली गोल्डन ट्रायंगल आता है आपका म्यांमार, थाईलैंड और Laos. Myanmar, Thailand and Laos, यहाँ पे सबसे ज्यादा ओपियम ग्रो होता है एंड ओपियम हमेशा ब्लैक मार्केट में बिकता है, जिसके थ्रू में weapons and other illegal things are brought. ठीक है, तो एक रिपोर्ट आई थी by the UNODC, that is United Nations Office on Drugs and Crime, जिन जो बेसिकली एस्टैब्लिश हुई है 1997 में, हेडक्वार्टर्स है वियना में। उनका जो रिपोर्ट का नाम है वो है South East Asia Opium Survey 2023, जिसमें उन्होंने कहा है कि सबसे ज्यादा आज के दिन में ओपियम ग्रो हो रहा है म्यांमार में, which is part of the Golden Triangle, right. तो गोल्डन ट्रायंगल इसी वजह से काफी न्यूज में था। अब यूएन, यूएनओडीसी की बात करें, बिकॉज यूएनओडीसी भी न्यूज में था और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रीलिम्स के लिए। एक just briefly you should know कि ये जो यूएन, यूएनओडीसी है ये बेसिकली रिलेट करता है, ये काम करता है on drugs, transnational organised crime, corruption and terrorism पे। They are ones who are fighting against all of this. तो इनका golden triangle as well as golden crescent पे रिसेंट एक रिव्यू आया था। अब गोल्डन क्रेसेंट की बात करें तो it includes basically Pakistan, Afghanistan and Iran.
This is the Golden Crescent. एक समय था 2007-2008 में जहां पे Afghanistan had the maximum opium opium cultivation. Afghanistan was like topping the list at that point of time, but आज के दिन वो नहीं है। आज के दिन चला गया है कहाँ पे? गोल्डन ट्रायंगल में, जहाँ पे म्यांमार टॉप कर रहा है लिस्ट में। क्योंकि देखा जाए तो म्यांमार में भी काफ़ी यू नो एक civil war kind of situation आ चुका है, जहाँ पे मिलिट्री जो गवर्नमेंट है उसके अगेंस्ट में कई सारे ग्रुप्स आ चुके हैं और फाइटिंग चल रही है। So people want weapons to come in, people want money to come in. इसी वजह से ओपियम ट्रेड फ्लरिश कर रहा है। And on the other hand यहाँ पे Taliban has just come to power और उनको पता है कि अभी से अगर ओपियम ट्रेड शुरू कर दें तो दिक्कत होने वाला है। इसी वजह से at this point of time Golden Crescent में इतना ज़्यादा ओपियम ग्रो नहीं हो रहा है, कल्टीवेट नहीं हो रहा है, बट you never know कि जब कब तालिबान ये फिर से शुरू कर दे। ठीक है, so this is Golden Triangle, Golden Crescent. Moving on, आते हैं घाना में। अब अफ्रीका में आते हैं, वेस्टर्न अफ्रीका में। ठीक है, वेस्टर्न अफ्रीका में एक जगह है, कंट्री है घाना। घाना का कैपिटल है अकरा। अकरा में 2023 December में यूएन पीस कीपिंग मिनिस्टीरियल मीटिंग हुई थी। अब ये peace keeping ministerial meeting important क्यों है? क्योंकि 2018 से एक्शंस फॉर पीस कीपिंग के अंडर रिफॉर्म्स बातचीत हो रही है एंड फाइनली आकरा में जाके कंट्रीज ने एक्सेप्ट किया है कि जो रिफॉर्म्स पे बात हो रही है उनको एक्सेप्ट किया जाएगा और उन्होंने कहा है कि प्रॉपर एक अग्रीमेंट बनाया जाए जिसको नेक्स्ट मीटिंग में एक्सेप्टेंस दी जाएगी। सो, जो ये जो अप्रूवल था ये काफ़ी अगेन मैटर ऑफ डिबेट था कि क्या मतलब एक्शन फॉर पीस कीपिंग के जो रिफॉर्म्स है फाइनली एक्सेप्टेबल हैं, कौन से कंट्रीज एक्सेप्ट कर रहे थे, नहीं कर रहे थे, तो इसको लेके काफ़ी चर्चा में था। And Ghana is part of West Africa. West Africa की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ग्रुपिंग आता है इकोवैस बोल के। क्या आता है? इकोवैस बोल के। और ECOWAS basically was established in 1975 treaty of Lagos के अंडर में। और ये इन कंट्रीज, 15 कंट्रीज हैं, 15 कंट्रीज के बीच में बेसिकली एन इकोनॉमिक अग्रीमेंट है, free movement of trade and people का। उसमें भी रिसेंटली बस 2-3 दिन पहले की बात है कि नाइजर, बुर्किना फासो और माली ने कहा है कि वो इस ट्रेड ब्लॉक से हटने वाले हैं, they are going to withdraw from that. And interesting बात है कि कुछ महीने पहले उनको सस्पेंड कर दिया गया था इकोवैस से, क्योंकि वहां पे मिलिट्री uh, कूज हुई थी and there was constant you know chaos and civil war kind of situation was being there. इसके वजह से इकोवैस ने उनको सस्पेंड कर दिया। एंड फाइनली 2-3 दिन पहले इन्होंने कहा कि भाई हम भी छोड़ के जा रहे हैं इस ब्लॉक को, right. So this is what is been news as part of ECOWAS as well. Ghana कहाँ पे है? यहाँ पे Accra is where the ministerial peace keeping ministerial meeting took place, जहां पे reforms on action for peace keeping पे फाइनलाइज हुआ है अग्रीमेंट। अग्रीमेंट पे अभी फाइनल सिग्नेचर्स बाकी हैं, but they have more और less agreed on the contours of क्या है नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आते हैं क्यूरिल आइलैंड्स पे। क्यूरिल आइलैंड्स इज बेसिकली, अगर you know about it, you know that there is a territorial dispute, but news में आया था क्योंकि वहां पे एक अर्थक्वेक हुआ था। ठीक है, अब क्यूरिल आइलैंड्स बेसिकली जापान के नॉर्दर्न से लेके रशिया के जो टेरिटरी है वहां पे आता है। This is the Kuril Islands. अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद एक अग्रीमेंट हुआ था जिसके अंडर में ये माना गया था कि जो नॉर्दर्न आइलैंड्स हैं, that is Hokkaido is where Japan territory ends, उसके बाद जो ये आइलैंड्स हैं, इन आइलैंड्स में जापान का कंट्रोल नहीं होगा। ये नहीं कहा गया था कि किसका कंट्रोल हो गया होगा, बट रशिया कहता है कि रशियन कंट्रोल होगा इन पूरे आइलैंड्स में, जिसको जापान आज के दिन चैलेंज करता है। जापान कहता है कि ये आ, नहीं माना जाएगा, एक्चुअली ये आइलैंड्स में, ये जो चार आइलैंड्स हैं, इन चार आइलैंड्स में जापान का कंट्रोल होना है। अब क्या है इन चार आइलैंड्स का नाम? सबसे पहले तो Habomai, Shikotan, then you have to come to Etorofu and Kunashiri. ये चार आइलैंड्स हैं। ये चार आइलैंड्स में डिस्प्यूट चल रहा है रशिया और जापान के बीच में। बट यहाँ पे क्या हुआ था कि there was a earthquake, and earthquake के वजह से again who is going to send the disaster relief पे डिबेट शुरू हो गया था, क्या जापान भेजेगा या रशिया, या यहाँ पे डिबेट भी, यहाँ पे भी ये शुरू हुआ था कि कौन पैकेजेस के थ्रू में फिर से वो रीबिल्डिंग या रिकंस्ट्रक्शन पे फोकस किया जाएगा, राइट। इंटरेस्टिंग और एक चीज है कि जो क्यूरिल आइलैंड्स है basically they separate the Sea of Okhotsk from the Pacific Ocean, and Sea of Okhotsk में आजकल uh, कई countries are interested including China, and China का ये मानना है कि इस सी ऑफ ओखोत्स्क में there is a possibility of finding what petrol, right. तो यहाँ पे कई सारे क्लेमेंट्स आने लगे हैं आज के दिन में। आगे बढ़ते हैं, आते हैं पापुआ न्यू गिनी में। पापुआ न्यू गिनी में भी there was a volcanic volcanic eruption, part of Pacific Sea, Pacific Ring of Fire only, and when the volcanic eruption took place, कहाँ पे हुआ था? माउंट उलावा, उलावुन में, राइट, माउंट उलावुन में हुआ था। एंड uh, उसी के बाद इंडिया ने इमीडिएटली वन मिलियन यूएसडी का रिलीफ असिस्टेंस भी भेजा था as part of what, India का ह्यूमैनिटेरियन एंड डिजास्टर रिलीफ के अंडर में, एच ए डी आर जो है उसके अंडर में इंडिया ने इमीडिएटली वन मिलियन यूएसडी का एक असिस्टेंस दिया था। अब India and Papua New Guinea का एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिलेशन दिख रहा है इन द लास्ट ईयर, जहां पे India has started engaging with Forum for India Pacific Islands Cooperation, that is FIPIC. अब फिपिक जो है 2014 में डेवलप की गई थी। It is cooperation between India and 14 Pacific Island nations. ये जो 14 पैसिफिक आइलैंड नेशंस हैं ये आपको याद रखना है and you need to know कि नॉर्थ टू साउथ इनका क्या फ्लो है, राइट। एंड इसमें से पापुआ न्यू गिनी इंडिया का सबसे बड़ा पार्टनर uh, है इन द फिपिक कोऑपरेशन और the FIPIC group. And this has been again a game changer because इससे पहले इंडिया पैसिफिक ओशन में इतना इंटरेस्ट नहीं रहता था। It was largely confined to the Indian Ocean area. But जैसे जैसे इंडिया का स्ट्रैटेजिक एंगेजमेंट बढ़ रहा है with the Pacific Islands with FIPIC, वैसे वैसे इंडिया का फुटस्टेप भी बढ़ रहा है in the Pacific Ocean, right. ये कुछ जगह थी जो December 2023 में न्यूज़ में थी। आई होप आपने you have noted down these places. अब go back to the atlas, open the maps and see where they are. And again, map them north to south, south to north, east to west, west to east. क्या होगा कि ऐसे जब प्रीलिम्स में क्वेश्चंस आते हैं ये आपके पास प्रिपेयर्ड रहेंगे। अगले वीडियो में I will cover November 2023 के places in news. With this I will end today's video. Thank you so much for joining me today.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।